Hello my beautiful soul family, हो कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपने लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। यूनिवर्स से मेरा यही प्रे है कि आगे आने वाला जो टाइम है, जो ईयर है, जो जो भी समय है आपके लाइफ का, वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल हो और आपके सारे सपने पूरे हो जाए जल्दी से जल्दी। मेरी तो ये प्रे है। एंड वैसे आज का जो हमारा टॉपिक है जिसमें कि आपको ये पता चलने वाला है कि 2024 में आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली है, स्पेशली हम ये देखेंगे, ठीक है, कि कितने सारे लोगों से आपकी मुलाकात होगी, ठीक है। हो सकता है बहुत सारे ऐसे भी होंगे जो कि सिर्फ आपका फ़ायदा उठाने की कोशिश करें, कुछ लोग ऐसा हो सकता है कि ट्रू लव करें, कुछ लोग बहुत ज़्यादा रोमांटिक फील करें। तो डेफिनेटली देखेंगे कि 2024 में आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली है। किसी एक पर्सन के लिए नहीं बल्कि हर एक इंसान के लिए देखेंगे कि अगर कोई ऐसा आता है तो किससे आपको बच के रहना चाहिए और किससे आपको नहीं बच के रहना चाहिए, क्योंकि मे भी ऐसा हो सकता है कि कोई कार्मिक पर्सन आने की कोशिश करे तो उसको कैसे इग्नोर करना है, कैसे अवॉइड करना है, कैसे बचना है, वो भी मैं आपको बता दूंगी। और साथ-साथ आपको आपके सोलमेट मिलेंगे, ट्रू लव मिलेंगे या नहीं मिलेंगे 2024 में, ठीक है, बहुत डिटेल में मैं आपको सब कुछ बताऊंगी, ठीक है। तो रीडिंग जो है बहुत कुछ आपको समझाने वाली है कि किस तरीके के लोगों से आप मिलेंगे, स्पेशली लव लाइफ को भी देखेंगे एंड साथ-साथ ये भी देखेंगे कि कैसे लोगों से आपको 2024 में बच के रहना है, ठीक है। गाइडेंस होगा, गाइडेंस भी मैं आपको बता दूंगी, लव टिप्स होगा तो लव टिप्स भी मैं आपको बता दूंगी, लेकिन सब कुछ आपको मैं बताने वाली हूँ, ठीक है। तो सभी लोग जल्दी जल्दी क्लेम कीजिए लाइक एंड सब्सक्राइब करके, ठीक है। अलाइन हो जाइए मुझसे और personal reading के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है, एंड वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी Gmail एंड इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक है। और जैसे कि आप सभी को पता होगा कि 2-3 दिन से, अ, हो, स्टार्ट हो चुका है आपका क्रिसमस ऑफर, ठीक है। डिस्काउंट आपको मिलेगा, ग्रेट डिस्काउंट, तो जल्दी जल्दी बुकिंग कर सकते हैं, किसी भी टॉपिक पे personal reading ले सकते हैं, चाहे 2024 के लिए हो या फिर कुछ भी हो, म-, मैरिज हो, लव लाइफ हो, करियर हो, ठीक है, किसी भी टॉपिक पे अगर आप personal reading लेंगे तो आपको डिटेल रीडिंग मिलेगी, वो भी ग्रेट डिस्काउंट के साथ, ठीक है। तो आप लोग बुकिंग कर लीजिए, नंबर मैं नहीं देती हूँ, आपको अवेयर रहना है, सिर्फ Gmail एंड इंस्टा आईडी के थ्रू आप कॉन्टैक्ट करिएगा, ठीक है। ऑलराइट, सो रीडिंग जो आप देखेंगे ये 2024 के लिए वैलिड होगी, आप सभी लोग देख सकते हैं, male, female, first second third marriage वाले सभी के लिए है, एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी सभी लोग, आप सोल हैं, आप अपने लिए देखिए, किसी और के लिए भी देख सकते हैं, किसी को शेयर भी कर सकते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट एंड इंटरेस्टिंग होने वाली है ये रीडिंग, ठीक है। सो, अब मैं आपको बताऊंगी कि आप सभी को पाइल सिलेक्शन कैसे करना है। पहले मैं बताऊंगी, फिर मैं आपको पॉज करके दिखाऊंगी, ठीक है, ताकि अपना समय लेके आप लोग सेलेक्ट कर पाए। तो सबसे पहले अगर आपका नाम ए से एम के बीच में आएगा तो पाइल 1 आपकी रीडिंग होगी, ठीक है। पाइल 1 के लिए जो आपका कार्ड है वो है आपका हार्मनी का, this is for pile 1, ठीक है। एंड पाइल 2 के लिए जो है आपका वो है एन से जेड के बीच में अगर नाम आता है तो पाइल 2 आपकी रीडिंग होगी। एंड जो कार्ड है वो है आपका लव का card, this is for pile 2।
ठीक है। सो आपको जो है इंट्यूटिवली सेलेक्ट करना है। भगवान ईश्वर जीसस अल्लाह वाहिगुरु जिसे आप मानते हैं उनका नाम लीजिए, अपने कार्ड को सेलेक्ट कीजिए, नेम इनिशियल को सेलेक्ट करके देख सकते हैं, ठीक है। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टाइम स्टैम्प दिया गया है, पाइल वन पाइल टू, ठीक है। तो आप क्लिक करोगे तो आप अपने पाइल पे पहुंच जाएंगे। सो मैं आपको पॉज करके दिखाऊंगी, इसके बाद में मिलूंगी आपको आपके रीडिंग पे। हेलो पाइल वन, होप कि आप अपने नेम इनिशियल को सेलेक्ट करके आए हैं या फिर आप अपने इस ब्यूटीफुल हार्मनी कार्ड को सेलेक्ट किया है। तो सभी लोग जल्दी जल्दी कमेंट में हार्मनी लिखिए, इसलिए ताकि आप इस रीडिंग को क्लेम कर सके। लाइक एंड सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है, अलाइन हो जाइए। ऑलराइट, सो देखते हैं क्या इन्फॉर्मेशन है 2024 में आपकी LOVELIFE कैसी होगी, कैसे पर्सन से आप मिलोगे, ठीक है। हो सकता है पास्ट के आ जाए, प्रेजेंट के आ जाए, या फिर हो सकता है न्यू पर्सन आए, तो सब कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगी, ठीक है। personal reading के लिए आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे भी शो किया है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Gmail एंड इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक है। पहला कार्ड है यहाँ पे मूवमेंट का कार्ड एंड दूसरा कार्ड है यहाँ पे वाओ द डॉग का कार्ड है। कोई ना कोई ऐसा है जो कि अनकंडीशनल लव आपको देने के लिए आ रहा है। बर्डन का भी कार्ड है, मैं एक्सप्लेन करूंगी आपको। और हाँ, personal reading पे आपका ग्रेट डिस्काउंट चल रहा है, क्रिसमस ऑफर है, तो जल्दी जल्दी बुकिंग कर लीजिए क्योंकि ये ऑफर आपका ख़त्म भी होगा, ठीक है। देखिए फोर कार्ड्स एकदम ज़बरदस्त आए हैं, ठीक है। And bottom of the deck है आपका दिस वन। हम्म, तो सबसे पहले मैं एक्सप्लेन करूंगी कि कैसे कैसे लोगों से आपकी मुलाकात हो सकती है, वो इंसान कैसे हो सकते हैं। तो सबसे पहले तो मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद बहुत सारे लोग अभी भी बहुत सारे परेशानियों से जूझ रहे हैं, परेशान हैं, बहुत सारे बर्डन है आपके लाइफ में, ठीक है। तो वो बर्डन से मे भी आप फ्री होंगे, ठीक है। आगे आने वाले हो सकता है कि 43 डेज के अंदर, ठीक है, आप अपने सारे बर्डन को फ्री कर रहे हैं, ठीक है, उससे फ्री होके आप एकदम एक नए मोड़ पे आगे बढ़ रहे हैं, आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मूवमेंट का भी कार्ड है और बर्डन का भी कार्ड है। तो देखिए सही बात यहाँ पे ये है कि आपके लाइफ में मैं देख पा रही हूँ कि कहीं ना कहीं आप मूव कर रहे हैं किसी और जगह पे, किसी और कंट्री में, किसी और स्टेट में, कहीं ना कहीं तो आप जाने वाले हैं। कोई ऐसा सिचुएशन बन सकता है कि आपको कुछ महीनों के लिए या कुछ दिनों के लिए या फिर हमेशा के लिए या टेम्पररी आप कहीं शिफ्ट हो रहे हैं, ठीक है। वो जगह डेफिनेटली अच्छा होगा, ब्यूटीफुल होगा, आपके अकॉर्डिंग हो सकता है, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि आपको जाना पड़े, ज़बरदस्ती जाना पड़े, हो सकता है शुरुआत में मन ना लगे, लेकिन मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आप कहीं मूव कर रहे हैं तो मे बी वहाँ पे आपको एक ऐसा लॉयल इंसान मिलने वाला है ना, जो कि बहुत सिंसियर होगा, बहुत अच्छा इंसान होगा। और शायद इतना आप जान लीजिए कि आपको 2024 में डेफिनेटली अनकंडीशनल लव करने वाला, प्यार देने वाला एक बहुत अच्छा रिश्ता आपके साथ क्रिएट करेगा, हार्मोनियस रिलेशनशिप होगा उस इंसान के साथ आपका।
वैसा इंसान आपके लाइफ में इंटर कर रहा है। चाहे आप मेल देख रहे हैं, फीमेल देख रहे हैं, L G B T Q community देख रहे हैं, आप एकदम दिमाग से फ्री रहिए और इस बात को क्लेम कीजिए। सभी लोग हार्मनी कमेंट में लिख के, ठीक है। क्या है देखिए, आप खुद देख सकते हैं कार्ड कितना स्ट्रॉन्ग एंड ब्यूटीफुल मैसेज आपको दे रहा है। सबसे पहली बात, मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई ऐसा इंसान आपके लाइफ में इंटर कर सकता है, ठीक है, 2024 में, जिसके पास एक गोल्डन रिट्रीवर डॉग भी हो सकता है, या फिर वो पेट लवर हो सकता है, एनिमल लवर हो सकता है। वो जानवर से भी बहुत ज़्यादा प्यार करता है, तो सोचिए इंसान से कितना प्यार करता होगा या करती होगी, ठीक है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा सीरियस रहने वाला या रहने वाली, शांत रहने वाली, टॉल, ठीक है, टॉल भी हो सकती है, टॉल भी हो सकती है। मैं आपको बताऊंगी कौन से कंट्री के, कौन से नेम, इनिशियल वगैरह, वो सब भी मैं आपको बता दूंगी, लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है वो मैं आपको नेचर बता रही हूँ। तो यहाँ पे ये चीज़ है कि लंबे होंगे, गोरे होंगे, सुंदर होंगे, सब कुछ होगा उनके अंदर। और सबसे अच्छी बात है कि नेचर बहुत अच्छा होगा, ठीक है। इनका जो नेचर अच्छा है ना, जिसके वजह से इनकी सुंदरता और भी बढ़ती होगी, चार चांद लग जाती होगी। तो क्या कोई ऐसा इंसान है जो कि आपके लाइफ में आएगा, इस पर्सन से आपकी मुलाकात होगी और ये पर्सन थोड़ा मुश्किल से मतलब हो सकता है अपनी फीलिंग्स को बताए, लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा प्रोसेस स्लो होगा, लेकिन डेफिनेटली आपको श्योरली इस पर्सन से अनकंडीशनल लव मिलेगा। इतना आप ठान लीजिए, इतना आप मान लीजिए। और ये कोई न्यू ही पर्सन मुझे दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि फिलहाल के टाइम में आपके लाइफ में कोई ऐसा है ही नहीं जो कि आपके इमोशंस को, आपकी फीलिंग को समझता है। लेकिन हाँ, कोई बात नहीं, फ्यूचर में आपको कोई ऐसे पर्सन मिल रहे हैं जो कि बहुत लॉयल है, काइंड है, ऑनेस्ट है और आपको अनकंडीशनल लव दे रहे हैं, ठीक है। अनकंडीशनल लव लिख के भी आप इस चीज़ को क्लेम कर सकते हैं कि यस डेफिनेटली मुझे 2024 में कोई ऐसा इंसान मिल रहा है जो कि मुझे अनकंडीशनल लव कर रहा है, ठीक है, ये चीज़ है। उसके बाद मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़े बहुत मे बी अगर बर्डन है अभी आपके लाइफ में, तो उस बर्डन को ख़त्म करने में ये इंसान हेल्प कर सकते हैं। दूसरा यहाँ पे यह है कि अभी आप एकदम फ्री है, मस्त है अपने लाइफ में, तो मे बी ऐसा हो सकता है कुछ लोगों के लिए कि शुरुआत में थोड़ा सा आपके लाइफ में बर्डन बढ़ सकता है, लेकिन वो आगे आने वाले 43 डेज के अंदर ख़त्म हो जाएगा। देखिए कभी-कभी होता है ना कि अकेलापन महसूस होता है, फिर उसके बाद अचानक से कोई उस वक्त आपकी लाइफ में आए तो उसका कदर समझ में आता है, वैल्यू समझ में आती है, प्यार समझ में आता है, तो वो चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। दूसरी बात मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि जिस तरीके से आप कहीं मूव कर रहे हैं ट्रैवल के दौरान भी इस पर्सन से आप मिल सकते हैं, ऐसा आपको यूनिवर्स कहना चाहते हैं। दूसरा यहाँ पे ये भी है कि कहीं आप किसी स्टेशन पे हैं, एयरपोर्ट पे हैं, ऐसा कोई आप साइन देखेंगे, जैसे इस तरह का साइन या कोई ऐसा सिजिल सिंबल्स वगैरह देख सकते हैं जो आपने पहले कभी नहीं देखा, ठीक है, जो कि आपको आश्चर्य कर दे, उस वक्त भी ये पर्सन आपको मिल सकते हैं, या उस वक्त से आपके लाइफ में एक प्यार का दौर कह सकते हैं कि शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ है।
कि कोई ऐसा इंसान आपकी लाइफ में आने वाला है जो कि बहुत क्रिएटिव इंसान भी होगा और एक्शन ओरिएंटेड, गोल, गोल ओरिएंटेड कह सकते हैं वो इंसान होगा, ठीक है। उनका रंग जो है एक फेयर कुछ लोगों के लिए दिखाई दे रहा है, एक हो सकता है कि सांवले भी हो सकते हैं, लेकिन अट्रैक्टिव बहुत होंगे एंड बॉडी इनकी एकदम लाइक टीन एज टाइप की और यंग टाइप की दिखाई देती होगी। आईब्रोज एकदम परफेक्ट होंगे और आईज का कलर में भी थोड़ा बहुत डिफरेंट हो सकता है, ठीक है। लेकिन लुक्स मुझे ऐसा लग रहा है फेस का जो स्ट्रक्चर है वो बहुत अच्छा होगा और हो सकता है कि इन्होंने कॉस्मेटिक सर्जरी भी करा रखी हो, कुछ लोगों के लिए हो सकता है। देन यहाँ पे काउ का है एनर्जी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं lovelife के बारे में भी बताऊंगी, लेकिन उसके साथ साथ कुछ एक्स्ट्रा मैसेज आएगा तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहली बात मुझे ऐसा लग रहा है कि इन फ्यूचर आपके घर में कोई बड़े बुजुर्ग हो गए या फिर आपके पेरेंट्स हो गए या फिर कोई ऐसा बड़ा इंसान जो कि आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहा है, नरिश भी कर रहा है, नरिशमेंट भी दे रहा है, ठीक है, अबंडेंस भी आपके लाइफ में बढ़ रहा है। हो सकता है कि कोई आपको पैसे से भी सपोर्ट करेगा। आपके घर के ही मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर घर से कोई सपोर्ट प्यार नहीं मिलता है तो वो फाइनली आपको मिलने वाला है, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि आपको लगता होगा कि मेरे ज़िंदगी में तो कोई ऐसा है ही नहीं जो कि मुझे पूछता है, ठीक है, जो मेरे बारे में पूछ ले, मेरे हाल को जान ले, ठीक है, दिले हाल को जान ले, कोई ऐसा है ही नहीं। आप सोचते होगे, ठीक है, कि जिसके साथ मैं बैठ के बातें कर लूँ, टाइम स्पेंड कर लूँ, इंजॉय कर लूँ, ऐसा लगता होगा आपको कि कोई है नहीं, मतलब कोई सीनियर सिटीजन भी नहीं, ऐसा फील होता होगा। तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि जो कमी lovelife में या फिर आपकी, अ, personal लाइफ में है वो कमी पूरी हो रही है। जैसे कि, अ, आपको अच्छे पार्टनर भी मिल रहे हैं और उसके साथ साथ फैमिली से भी बहुत ज़्यादा प्यार एंड सपोर्ट मिल रहा है, नरिशमेंट मिल रहा है और लोग पूछ रहे हैं आपको कि कैसे हो कैसे नहीं हो। तो आपको ऐसा लगेगा ना कि पहले तो लाइफ में कोई था ही नहीं जो कि पूछता था, अब तो देखो लाइन लग रही है, ठीक है, वैसी वाली एनर्जी यहाँ पे आपको फील होगी। ऐसा होता है जब मिलता है तो छप्पड़ फाड़ के भी मिल जाता है, तो वो वाली आपकी एनर्जी दिखाई दे रही है कि प्यार की बरसात होगी और इस तरह के लोग आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। और देखते हैं, देखिए हार्मनी भी आपने कार्ड चूज किया है, तो कुछ लोगों का तो एकदम फिक्स है कि आप अपने सोलमेट से मिलोगे। और जैसे कि आप 2024 में इंटर कर रहे हैं, है ना, तो 2024 में जब इंटर करेंगे तो उसमें आपको कम से कम 6 वीक, ठीक है, मतलब कि कह सकते हैं कि 2-3 महीने रुकना पड़ेगा या फिर 6 महीने रुकना पड़ेगा, और उसके दौरान उसके अंडर ही ये पर्सन आपको मिलेंगे, ठीक है। इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। पेशेंस तो रखना पड़ेगा, चाहे कोई भी आप काम करोगे पेशेंस आपको रखना है। और देखते हैं कि कैसे इंसान से मुलाकात होगी। बिल्कुल आप लोग पॉजिटिव रहिए, लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपके लिए मैं एग्जैक्ट मैसेज निकाल सकूं, आप मुझसे अलाइन हो जाएं। Please God give me accurate message, बताइए कैसे इनके लाइफ में आने वाले इंसान, lovelife कैसी होने वाली है। दिस वन, This one, okay, alright. तो देखिए, सबसे पहले मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि कोई ऐसा इंसान आपकी लाइफ में आएगा जो कि योगा इंस्ट्रक्टर वगैरह भी हो सकता है। मे बी ऐसा हो सकता है कि बहुत ज़्यादा हेल्थ कॉन्शियस इंसान हो, जो कि अपने हेल्थ पे बहुत ज़्यादा ध्यान देने वाला पर्सन हो सकता है, ठीक है। और वो इंसान ऐसा नहीं है कि, अ, सिर्फ अच्छा है और अपने अंदर ही अंदर वाली चीज़ों पे, डिवाइन विजडम पे ध्यान ही नहीं दे रहा, ऐसा नहीं है। कोई ऐसा इंसान आपकी लाइफ में आ रहा है जो कि बहुत ज़्यादा मुझे बैलेंस दिखाई दे रहा है, मतलब देखकर आप आकर्षित हो जाएंगे, देखकर आपको ऐसा लगेगा कि वाह सब कुछ है इस पर्सन के अंदर, मतलब सारे चक्र बैलेंस दिखाई दे रहे हैं, एकदम परफेक्ट दिखाई दे रहे हैं, अलाइनमेंट दिखाई दे रहा है उनके लाइफ में सब कुछ, ठीक है। और साथ साथ वो डिवाइन विजडम वाले इंसान भी दिखाई दे रहे हैं। एक चीज़ और है कि जो आपका रिश्ता शुरू होगा इस पर्सन के साथ, मैंने क्या बोला कि हो सकता है स्लो प्रोसेस हो, लेकिन धीरे धीरे होगा, लेकिन इतना ज़्यादा मज़ा आएगा उस रिश्ते में, बहुत हारमोनियस आप उस एनर्जी को फील कर पाएंगे, ठीक है। और बहुत ज़्यादा रिश्ते में एफर्ट भी आपको नहीं लगाना पड़ेगा, ठीक है। ये भी मैं देख पा रही हूँ आपके लिए, तो इस बात का ध्यान रखें। उसके बाद मैं आपको ये बता देना चाहती हूँ कि ये जो पर्सन है मे भी थोड़ा बहुत कंफ्यूज भी होते होंगे, ठीक है। और यहाँ पे ऐसा हो सकता है कि ये इंसान भी शायद बहुत ज़्यादा केओटिक लाइफ से गुजरे हैं, ठीक है। जो आपके इंसान लाइफ में आएंगे, जो आपको प्यार करेंगे, वो भी कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा टेंशन तनाव की ज़िंदगी से, लाइफ से, टाइम से गुजरे होंगे, ठीक है। और अब तो लाइफ इनका बहुत डिफरेंट दिखाई दे रहा है, काफ़ी अलग टाइप का दिखाई दे रहा है, काफ़ी रूटीन में चलने वाले इंसान दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे बता देना चाहती हूँ कि आप बहुत ज़्यादा फॉर्चुनेट हैं, किस्मती हैं, क्योंकि शायद हो सकता है कि अगर आप कोई बिजनेस शुरू करने वाले हैं या कहीं काम करने वाले हैं, कहीं जॉब करने वाले हैं, तो वहीं पे ये पर्सन आपको मिल सकते हैं। और जैसे कि जॉब करते हुए वहाँ पे मिलेंगे ना, तो काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड कर पाओगे, साथ में काम करोगे, ठीक है। और वो प्लेस जो आपको बोरिंग लगेगा, ठीक है, जहाँ पे काम करोगे, वो प्लेस उस पर्सन की वजह से बहुत ज़्यादा लविंग प्लेस हो जाएगा। एंजॉय करोगे, मस्ती करोगे, अपना काम भी कर लोगे, ठीक है। पैसे धन दौलत भी बहुत सारे आपके लाइफ में मैं देख पा रही हूँ कि 2024 में आएगा और ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करेंगे, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादा अप्रिशिएट करेंगे। और हो सकता है कि ये पर्सन आपके कॉम्पिटिटर हो, आपके साथ, मतलब होता है ना कि जब साथ में कोई काम करता है तो कॉम्पिटिटर बन जाता है, लेकिन कभी भी कॉम्पिटिशन नहीं करेंगे वो। वो हमेशा क्या करेंगे, आपको प्रॉस्परस एंड सक्सेसफुल देखना चाहेंगे, जिसके वजह से ये पर्सन आपको बहुत मोटिवेट करेंगे, ठीक है। ऑलराइट, ये बात है। दूसरा मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ये पर्सन आपको किसी इवेंट में भी मिल सकते हैं, ये चांसेस भी दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। कैसे लोगों से बचना है, कैसे लोग आपके लाइफ में आ सकते हैं जिससे आपको बचने की ज़रूरत है, वो भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन पहले लव लाइफ का क्लियर कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ है कि कोई ऐसा इंसान आ रहा है जो कि बहुत करेजियस है, जो कि बहुत ज़्यादा कह सकते हैं ट्रेडिशनल है, जो कि बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव भी है। हमेशा वो इंसान आपके साथ कॉल मैसेजेस पे रहेगा। अगर आप बहुत ज़्यादा निगेटिव फील कर रहे होगे या फिर कोई ऐसा इंसान आपके एनर्जी को ड्रेन कर रहा है, तो वो आपको उस चीज़ से बचाएंगे, आपके लाइफ को ट्रांसफॉर्म ज़रूर करेंगे। कोई ऐसा इंसान आपके लाइफ में ज़रूर आ रहा है, ठीक है, जिसके साथ आप पावरफुली कनेक्टेड रहोगे। दूसरा यहाँ पे ये है कि आपका जो 2024 है वो बहुत फेवरेबल मैं देख रही हूँ कि बहुत फेवरेबल टाइम रहेगा। जैसे कि जितनी भी अपनी ज़िंदगी बिताई है उसमें 2024 जो ईयर होगा वो बहुत बेहतर होगा, बहुत बेस्ट होगा। मतलब ऐसे लोग आएंगे आपके लाइफ में जिसमें आप बिलीव कर पाओगे, समय भी अच्छा दिखाई दे रहा है, प्लेस भी अच्छा दिखाई दे रहा है और पीपल भी अच्छे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो ये आप ज़रूर क्लेम कीजिए, इसको लिख सकते हैं, believe that you are always in the right place at the right time with the right people. ये ना एकदम 2024 को ये जो लाइन है, ये अफर्मेशन है, कंप्लीट कर देगा, ठीक है। यहाँ पे लिख सकते हैं I am believing that I am always in the right place at the right time with the right people. ऐसे आप लिख के इस चीज़ को क्लेम कर सकते हैं, ठीक है, कि मैं इस चीज़ पे बिलीव करती हूँ, मैं इस चीज़ पे बिलीव करता हूँ कि मैं हमेशा एक सही प्लेस पे होता हूँ, ठीक है, सही टाइम पे होता हूँ और सही लोगों के साथ होता हूँ। तो ये 2024 का एकदम बेस्ट अफर्मेशन होगा, उसको ज़रूर कीजिए। इससे क्या होगा कि जितने भी निगेटिव लोग हैं, कार्मिक लोग हैं, इन सारे लोगों से आप बचोगे ज़रूर, ठीक है। मैं आपको बताती हूँ कि कैसे लोगों से आपको बच के रहने की ज़रूरत है, कैसे लोग आपके लाइफ में आ सकते हैं, ठीक है। Please God give me accurate message. Okay, hmm, two of swords की एनर्जी है and then seven of pentacles, four of cups, the tower की एनर्जी है, ठीक है। एक और कार्ड है द हाई प्रिस्टेस। देखिए यहाँ पे है कि कोई ऐसा इंसान आपके लाइफ में जरूर आने वाला है एंड यहाँ पे एक और कार्ड है फाइव ऑफ सोर्ड्स। सारे ही यहाँ पे आपको कार्ड जो है ना समझा रहे हैं, वार्निंग दे रहे हैं कि कैसे लोगों से आपको बच के रहने की जरूरत है। देखिए ऐसा हो सकता है कि आपकी लव लाइफ शुरू होगी सिक्स मंथ बाद, ठीक है, लेकिन उस सिक्स मंथ के अंदर भी कोई ऐसा इंसान आपके लाइफ में आ सकता है जो कि कार्मिक हो सकता है, ठीक है, जिसको आपको अवॉइड करने की जरूरत होगी। तो कैसे कैसे लोगों को आपको अवॉइड करना है वो मैं आपको बता रही हूँ। फॉर एग्जाम्पल कोई ऐसा इंसान जो कि मे बी हो सकता है लव लाइफ में आ जाए आपके साथ और वो बोलेगा लाइक कुछ भी गलती होगी तो वो आपके ऊपर ब्लेम लगाएगा, ठीक है, वो कुछ भी गलत करके वो आपके ऊपर ब्लेम लगा रहा है, वैसे इंसान से आपको बच के रहने की ज़रूरत है। मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई ऐसा इंसान आपके लाइफ में आने वाला है, फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी है, जो कि बहुत ही चालाक और बहुत बड़ा मैनिपुलेटर, गैस लाइटर कह सकते हैं, ठीक है, जो आपको बहुत ज़्यादा गैस लाइटिंग करेगा, परेशान करेगा, तनाव दे सकता है, ठीक है, वैसे इंसान से आपको बच के रहने की ज़रूरत है, ऐसा यहाँ पे कहा जा रहा है। कोई ऐसा इंसान जो कि आपको परेशानी में डाल के, ठीक है, बहुत ज़्यादा खुश होगा, जो कि आपके साथ लड़ाई झगड़ा करेगा और आपको मतलब उसका तो कोई लॉस नहीं होगा, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ होगी, इमोशनली आप हर्ट हो जाओगे। तो ऐसा कोई इंसान आ सकता है आपकी लाइफ में, लाइक लॉस ऑफ समथिंग, कुछ ऐसा फील कराएगा कि मेरी कुछ लॉस हो चुकी है इसके आने की वजह से, जाने की वजह से। मतलब पहले तो वो आपकी लाइफ में आएगा, जगह बनाएगा, ठीक है, और उसके बाद आपको एकदम एम्प्टी सा फील कराएगा गायब होकर, ठीक है। तो ऐसे लोगों से बचने के लिए आपको शुरू से ही अवेयर रहना है। कैसे आप ऐसे लोगों को पहचानेंगे? तो सिंपली ये इंसान बहुत ज़्यादा मिस्टीरियस होंगे। सबसे पहले आपको ये जानना है कि अगर आपके लाइफ में कोई आता है तो उसके बारे में पहले इंक्वायरी कीजिए, उसके बारे में अच्छे से जानिए, उससे ही पूछिए कि तुम क्या करते हो, क्या नहीं करते हो, तुमने क्या पढ़ाई की, तुम अभी क्या कर रहे हो। अगर वो नहीं बताता है डीपली जाके, ठीक है, वो बोलता है कि ठीक है मैं बाद में बता दूंगा या बाद में बता दूंगी, तो ऐसे लोगों से एकदम उसी वक्त आपको दूर हो जाना है, क्योंकि ऐसे लोगों से आप इमोशनली कनेक्ट हो जाएंगे, फिर बाद में तकलीफ होगी, ठीक है। इसलिए मैं पहले ही बता दे रही हूँ आपको कि कैसे लोग आ सकते हैं। ये कोई ऐसा इंसान हो सकता है जो कि आपको मतलब ऐसा होता है ना कि कभी ब्रेकअप होता है तो ऐसा लगता है कि कहीं नहीं बाहर जाएं, मन नहीं करता है किसी से मिलने का, तो वैसा सिचुएशन क्रिएट होने से पहले कि आप अवेयर हो जाएं, ठीक है। ये फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है आपका, तो यहाँ पे सिंपली यही बताया जा रहा है कि थोड़ा सा एग्रेशन वगैरह आपके अंदर वो बढ़ा सकता है, ठीक है, आपके बिहेवियर में चेंजेस ला सकता है। ऐसे इंसान से आपको बच के रहने की ज़रूरत है। लड़ाई झगड़े करने की कोशिश कर सकता है, कोई सीरियस कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट करने की कोशिश कर सकता है और स्ट्रेस वगैरह क्रिएट कर सकता है। और ये इंसान कैसा होगा, तो ये इंसान बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल भी होगा, तेज तरार भी होगा, चतुर होगा और उसके साथ साथ झूठा इंसान भी हो सकता है, बातें छुपाने वाला इंसान हो सकता है। वैसे तो ये दिखाएगा कि मैं बहुत ज़्यादा जेंटल पर्सन हूँ, लेकिन वो खुद ही अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहने वाला पर्सन होगा, ठीक है। कंफ्यूजन में ही हो सकता है, कभी इसको ऑप्शन बना लिया, कभी उसको ऑप्शन बना लिया। तो ऐसे इंसान से आपको बच के रहना है। कोई ऐसा इंसान जो कि खुद अपने लाइफ में जगल कर रहा है, लेकिन वो दिखाएगा कि मैं बहुत फ्री हूँ फाइनेंशियली ये वो, लेकिन वो खुद फाइनेंशियल स्ट्रेस से गुजर रहा होगा, ठीक है। तो ऐसे कभी भी कोई 2024 में आपकी लाइफ में इंटर करे तो उसको पहले आपको जान लेना है। कोई ऐसा इंसान भी है जो कि आपको बहुत ज़्यादा वेट कराएगा, ठीक है। तो देखिए, अगर आपसे कोई ट्रू लव करता है, कोई आपको बहुत ज़्यादा समझता है, मानता है, तो आप इतना जान लीजिएगा कि वो इंसान आपको तकलीफ में छोड़ के नहीं जाने वाला, ठीक है। वो तकलीफ अगर कभी भी आपकी लाइफ में होगी तो पहली बात तो उसी की वजह से होगी, और अच्छा इंसान होगा तो वो आपको कभी तकलीफ में डालेगा ही नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि कोई अगर ऐसा इंसान आपको मिलता है जो कि आपको बहुत ज़्यादा डिस्करेज कर रहा है, डीमोटिवेट कर रहा है, ठीक है, उसके होने की वजह से और भी लैक ऑफ मोटिवेशन हो गया है। जो मोटिवेशन था, जो स्पिरिचुअलिटी थी, वो सारी चीज़ें भी आप देख रहे हैं कि धीरे धीरे ख़त्म हो रही है, एनर्जी ड्रेन कर रहा है। पहले तो सब कुछ ठीक था, बोर्डम है, तो वो सारी चीज़ें आप समझ लीजिए कि आगे जाके फ्रस्ट्रेशन क्रिएट करेगा, ठीक है। ये छोड़ के एक ना एक दिन चला जाएगा, तो आपको एकदम बचना है, डे ड्रीमिंग नहीं करना उस इंसान के साथ, ठीक है। थोड़ा सा प्रैक्टिकल होके रहने की ज़रूरत है। प्रैक्टिकल रहोगे डेफिनेटली आपको एक, एक स्ट्रॉन्ग, एकदम सॉलिड पर्सन, एक लॉयल इंसान ज़रूर मिलेंगे, ठीक है। तो फिर ऐसे ऐसे इंसान से आपको डील करने की क्या ज़रूरत है, ठीक है। टावर की भी एनर्जी है, अगर आप किसी गलत पर्सन के साथ आते हैं तो वो आपको बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेट करेगा, लड़ाई झगड़ा करेगा, ठीक है। तो ऐसे इंसान से आपको सिंपली बच के रहना है। और कैसे हो सकते हैं, कौन हो सकते हैं, तो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ LOVELIFE में हो, कोई आपका दोस्त बन के भी आ सकता है, ठीक है। तो इसका ख्याल रखना है, ठीक है।
और कुछ तो रिलेटिव भी मुझे ऐसा दिखाई दे रहे हैं कि कुछ रिलेटिव ऐसे हो सकते हैं जो कि आपकी तरक्की नहीं देखना चाहते हैं, तो बच के रहिएगा कुछ रिलेटिव से भी। कोई भी अगर प्लानिंग वगैरह करते हैं, सिक्रेटिवली कीजिए काम, उस पर कीजिए, वर्क कीजिए, सक्सेसफुल हो जाएंगे तो वो ऑटोमेटिकली सभी लोगों को पता चल ही जाएगा, ठीक है। तो इसका भी आपको ख्याल रखना है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपके ये जो पर्सन होंगे जो lovelife में आएंगे वो इंसान होंगे कैसे, लाइक नेम इनिशियल वगैरह देखते हैं। सबसे पहले ई है यहाँ पे, के है, please God give me accurate message, Q, D, C, सभी लोग क्लेम कर लीजिए जल्दी से हार्मनी लिखकर, I M T A, दो लास्ट और देख लेते हैं, जेड यू, ठीक है। तो ये जो है आपके पर्सन का क्या है, नेम इनिशियल, जो न्यू पर्सन आपके लाइफ में आने वाले हैं, जो आपके lovelife में आएंगे, ठीक है। स्टेट देख लेते हैं कौन से स्टेट के हो सकते हैं इंसान। Please God give me accurate message. जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं पाइल वन, उनके lovelife में जो न्यू पर्सन आएंगे वो कहाँ से होंगे, कौन से स्टेट के होंगे। Give me accurate message universe, universe give me accurate message. Uttar Pradesh के हो सकते हैं, आप खुद भी हो सकते हो, Ladakh, Assam. Please God give me accurate message. Okay, so यहाँ पे आपके लिए है गोवा, गोवा के बाद है आपका चेन्नई, तमिलनाडु, ठीक है। उसके बाद है आपका त्रिपुरा, एंड यहाँ पे शिमला है, हिमाचल प्रदेश, ठीक है। और देख लेते हैं मध्य प्रदेश, और मध्य प्रदेश में कहीं से भी हो सकते हैं, भोपाल भी है, कहीं से भी हो सकते हैं, ठीक है। झारखंड, राजस्थान, जयपुर, और देख लेते हैं दो तीन, तो केरला है यहाँ पे आपका, ठीक है, तेलंगाना, एंड लास्ट वन यहाँ पे है आपका पुंडुचेरी, ठीक है। तो सारे बहुत सारे स्वीट्स एंड ब्यूटीफुल प्लेस से, प्लेस से ही आपके पर्सन होंगे। अब मैं आपको बताऊंगी कि आपके ये जो पर्सन है कौन से कंट्री के हो सकते हैं। मे बी ऐसा हो सकता है कि आपके जो lovelife में आएंगे वो दूसरे कंट्री के हों, तो कंट्रीज भी चेक करते हैं। Please God give me accurate message. Okay, सबसे पहले है यूएई, ठीक है, यूएई आप भी हो सकते हैं, आपके पर्सन भी हो सकते हैं। और देखते हैं दिस वन, एंड ये है आपका ग्रेनेडा, ठीक है, ग्रेनेडा है आपका। और देख लेते हैं, ओके, सो यहाँ पे है आपका नॉर्वे, यहाँ पे थाईलैंड है आपका, ठीक है, एंड यहाँ पे एक और आया था वो है आपका जर्मनी, ठीक है। और देखते हैं सफल करके। Please God give me accurate message.
दिस वन, एंड ये है आपका जॉर्डन, ठीक है। तो यहाँ पे ये सारे जो है आपके कंट्रीज हैं। और देखते हैं कुछ कंट्रीज यहाँ पे, आधा बचे ही हुए हैं बिल्कुल। ओके, सबसे पहले आपका है यहाँ पे India, मे बी ये पर्सन स्विट्जरलैंड के भी हो सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपके पर्सन जो है वो नेपाल के हो सकते हैं, ठीक है। और देखते हैं, please God give me accurate message, this one, France, Armenia, please universe give me accurate message. जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं कहाँ से हो सकते हैं इनके पर्सन। Japan, ठीक है, इंडोनेशिया, दो तीन लास्ट देख लेते हैं, South Africa and Spain. Last one is, please God give me accurate message. Okay, last है आपका china, ठीक है, china हो सकता है, मे बी USA के भी ये पर्सन हो सकते हैं। तो ये सारे जो है आपके कंट्रीज हैं जहाँ से आपके पर्सन होंगे। अब मैं कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दूंगी, जैसे कि अगर आप रिलेशनशिप में आते हैं, ठीक है, अच्छे पर्सन मिल गए, लेकिन हो सकता है कि आपको नहीं पता है कि कैसे आपको व्यवहार करना चाहिए, बिहेव करना चाहिए, तो उसके लिए मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट लव टिप्स दूंगी जो आप कर सकते हैं, ठीक है। सो देखते हैं, सबसे पहले है यहाँ पे let go of your ego and admit your mistakes when you are wrong. देखिए ऐसा भी हो सकता है कि अगर आप कोई रिलेशनशिप में आ रहे हैं, उस रिलेशनशिप में कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि आप ईगो दिखाएं, कभी वो ईगो दिखा सकते हैं, लेकिन फिर भी आपको अपने गलतियों को एक्सेप्ट करना होगा और क्या करना होगा, मानना होगा कि हाँ मेरी गलती थी, जब भी आपकी गलती होगी, क्योंकि आपको जो पर्सन मिलेंगे कभी भी वो अपनी गलतियों को, अ, करते हैं, ठीक है, तो वो गलतियां एक्सेप्ट भी करेंगे। ये चीज़ मैं यहाँ पे देख पा रही हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छे पर्सन है, शांत स्वभाव के रहने वाले पर्सन है, ऐसा मैं देख रही हूँ। उसके बाद क्या है यहाँ पे, तो यहाँ पे हमेशा मुझे ऐसा लग रहा है कि ऐसे कोई पर्सन आपको मिलेंगे जो बोलेंगे वो करके दिखाएंगे। तो एग्जैक्टली आपको भी वैसे ही रहना है, always match your action with your words, मतलब जो भी आपने कहा उससे मैच करना है अपने एक्शन को भी, ठीक है। लव टिप्स आपके लिए है। ओके, हमेशा एक ओपन कम्युनिकेशन आप दोनों के बीच में होना चाहिए, उसके साथ साथ एक इफेक्टिव कम्युनिकेशन होना चाहिए, मतलब कि बहुत ज़्यादा नहीं बोलना, ठीक है, कुछ फालतू की बकवासें नहीं करनी, बल्कि एक इफेक्टिव ऐसा कम्युनिकेशन हो। शुरुआत के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। देखिए आपको कैसे लोग पसंद आते हैं, ऑफ कोर्स वैसे लोग पसंद आते हैं जो कि थोड़े शांत रहते हैं और जब बोलते हैं तो कुछ ऐसा बोलते हैं, इतना इंपॉर्टेंट बोलते हैं कि जो ज़िंदगी भर याद रह जाए उसकी बातें। तो एग्जैक्टली कम्युनिकेशन वैसा होना चाहिए, इफेक्टिव कम्युनिकेशन होना चाहिए, और ये रूट कह सकते हैं एक हेल्दी रिलेशनशिप का, ठीक है। उसके बाद क्या है, Stop trying to be each others okay, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको ये कह देना चाहती हूँ कि कभी भी आपको किसी के साथ रिलेशनशिप में आते हो, कितने भी अच्छे हो, कभी ऐसा नहीं शो करना है कि मैं तुम्हारे बिना मर जाऊंगी या मर जाऊंगा, मैं तुम्हारे बिना कुछ भी नहीं हूँ, ठीक है। ऐसा अगर आप शो करोगे इट मीन्स कि आप अपना जो वजूद है, आपकी जो पर्सनैलिटी है, उसको आप ख़त्म कर रहे हैं, या फिर उस इंसान के साथ मिक्स कर ले रहे हैं, या फिर अपने पर्सनैलिटी को, अ, उनकी परछाई बना ले रहे हैं। अगर वो है तो मैं हूँ, ठीक है, अगर नहीं है तो नहीं हूँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसका ध्यान आपको रखना है और हमेशा आपको उस इंसान को ये फील कराना है कि मैंने तुम्हारे लिए कुछ किया है और दिखाना है, ठीक है, या फिर वो कभी आपके लिए कुछ करते हैं तो उसको अप्रिशिएट करना है, ठीक है। ऑल राइट, उसके बाद है कम्युनिकेट वेल, अच्छे से बातें करनी है। कभी भी आपके लाइफ में कोई न्यू पर्सन आते हैं, आपके कोई क्रश है तो उनसे अच्छे से बातें करनी है, ये क्रश के लिए भी है, ठीक है। कभी शुरुआत करोगे तो वो सारे टिप्स आप जो है अपना सकते हैं। See things through their eyes, कभी उनसे कोई गलती हो जाए तो उनके आंखों के, अ, थ्रू या फिर उनके प्लेस पे जाके भी आपको देखना है कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, ठीक है। कभी कुछ गलती हो जाए, कोई मिस्टेक हो जाए या मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाए तो आपको ध्यान में रखना है कि ये तो मैं अपने तरफ से देख रही हूँ या मैं अपने तरफ से देख रहा हूँ, एक बार मैं उसके प्लेस पे भी जाके देखता हूँ क्या वो सही है भी या नहीं, ठीक है। उसके बाद अपने एक्सपेक्टेशन को प्लीज़ आप लोग लो रखिएगा, क्योंकि देखिए कभी भी किसी चीज़ का कह नहीं सकते कि क्या हो सकता है, ठीक है। इसलिए यूनिवर्स कहना चाहते हैं कि हमेशा अपने एक्सपेक्टेशन को लो रखना चाहिए, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपका, आपका जो पर्सनालिटी है वो भी स्ट्रांग रहेगा, इमोशनली भी आप कंट्रोल रहोगे। एक और लव टिप्स देखते हैं, वो है आपके लिए दिस वन। ओके, तो अगर आप चाहते हैं कि आपको अब फाइनली कोई ऐसा इंसान मिले जो कि आपको बहुत ज़्यादा प्यार करे, ठीक है, तो आप जो है मून लाइट के अंदर बैठ के जो है मेडिटेशन कीजिए, ठीक है। मून कनेक्शन आपको अपना स्ट्रॉन्ग करना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ यूनिवर्स आपको कहना चाहते हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि आपको अच्छे इंसान तो मिल जाते हैं लेकिन कभी शादी फिक्स होती नहीं, ये हो जाता है, वो हो जाता है, रिश्ता टूट जाता है, या वो मेरे लाइफ से चले जाते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे सिंपली ये कहा जा रहा है कि मून के साथ जो कनेक्शन होता है सभी लोगों का होता है, कुछ लोगों का स्ट्रांग होता है, कुछ लोगों का बहुत वीक होता है, कुछ लोगों का वीक होता है। तो सिंपली आपको मून लाइट के अंडर बैठ के मेडिटेशन करना है, उससे आपका मून जो कनेक्शन है वो स्ट्रांग होगा, तो LOVELIFE भी अच्छा होगा, ठीक है। सो देखते हैं कि इस इंसान से आप कहाँ मिलेंगे फर्स्ट टाइम। पार्क, स्टोर, म्यूजियम में मिल सकते हैं, park, library, mall. Please God give me accurate message. Near home, other country, airport, out of station, office, friends home, airport, घर पे भी मिल सकते हैं, एंड एक लास्ट है वो आपका जिम, ठीक है। तो ये सारे प्लेसेस हैं जहाँ पे आप इस पर्सन से 2024 में इस पर्सन से मिलोगे, ठीक है, इस प्लेसेस पे। देखते हैं सॉन्ग क्या डेडिकेट करना चाहते हैं ये पर्सन आपको।
सॉन्ग है इस पर्सन के तरफ से आपके लिए, अगर तुम साथ हो, अलका याग्निक, ठीक है। उसके बाद है परफेक्ट, दिस वन, मेरे सपनों की रानी कब आएगी। तो देखिए आपको डायरेक्टली डेडिकेट करना चाहते हैं और ये कहना चाहते हैं कि कब आओगी तो मेरे सपनों की रानी। उसके बाद है यहाँ पे दिस वन, उचिया दीवारा, बिलाल सईद, एंड एक और देख लेते हैं, वो है आपका सी यू अगेन, चार्ली पुथ। तो ये सारे सॉन्ग्स जो है आपके पर्सन, ठीक है, जो lovelife में आपको मिलने वाले हैं 2024 में, डेडिकेट कर रहे हैं सॉन्ग्स। अब देखते हैं कि आपके जो पर्सन है क्या है इस पर्सन का प्रोफेशन। मे बी पर्सन एक डांसर हो सकते हैं, कोरियोग्राफर हो सकते हैं, इंजीनियर भी हो सकते हैं, ठीक है, बैंक क्लर्क भी हो सकते हैं ये पर्सन, टीचर ट्यूटर भी होने के चांसेस है, प्रोफेसर भी हो सकते हैं ये पर्सन, ठीक है, एंड साइंटिस्ट वगैरह भी हो सकते हैं, रिसर्चर हो सकते हैं, IAS officer, IPS officer, IFS officer, state PCS officer. Then है marketing manager, media buyer, software engineer भी होने के चांसेस हैं, income tax inspector, painter, robotic engineer, hardware engineer, engineer हो सकते हैं, उसमें बहुत सारे कैटेगरी हैं, algorithm engineer, aeronautical engineer, bank PO भी हो सकते हैं ये पर्सन। एक लास्ट है वो आपका, तीन है, musician, doctor, data analyst, economist, management consultant या फिर ऑफिस मैनेजर ये पर्सन हो सकते हैं। मे बी हो सकता है कोई कंपनी में काम करते हो वहाँ पे ये पर्सन हो सकते हैं, ठीक है, ऑफिस मैनेजर वगैरह। उसके बाद अब देखते हैं कि ये जो पर्सन है इनका लुक्स कैसा होगा, ठीक है, और नेचर कैसा होगा। सबसे पहली बात, शॉर्ट हेयर हो सकता है इस पर्सन का, और ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा क्लासी लुक होगा इस पर्सन का, ठीक है, क्लासी होंगे। नोज स्मॉल होगा, स्मॉल नोज, और डाउन टू अर्थ होंगे आपके पर्सन बहुत ज़्यादा, ब्लू आईज होगा, रोजी स्किन और एक्सट्रीमली टॉल, मतलब बहुत लंबे हो सकते हैं ये पर्सन, ठीक है। देन यहाँ पे फुल लिप्स है, ठीक है, एवरेज हाइट भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए, और लुक तो बहुत अच्छा है, तभी तो यहाँ पे स्टनिंग आया, स्टनिंग लुक होगा इस पर्सन का, एंड साथ साथ ड्रीमी भी बहुत ज़्यादा होंगे और ब्रेव होंगे, अच्छी बात है, ब्रेव होना चाहिए, तभी तो वो आपके लिए स्टैंड लेंगे ना फ्यूचर के लिए भी। डिसिप्लिन भी होंगे ये पर्सन एंड फैब्यूलस है इस पर्सन की एनर्जी, ठीक है, लुक्स बहुत अच्छा मुझे ऐसा लग रहा है, हो सकता है, ठीक है, और गुड लुकिंग, कर्ली हेयर भी हो सकता है, वाइट हो सकते हैं गोरे, fair, rosy skin, average height हो सकता है और एथलेटिक बिल्ड है। तो ये सारे जो है आपके पर्सन के लुक्स के लिए इन्फॉर्मेशन है। होप आपको क्लैरिटी मिली होगी, समझ में आया होगा। चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, फैमिली मेंबर बन जाइए और personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पर शो कर दिया है। और personal reading पे आपका ग्रेट डिस्काउंट चल रहा है, तो आप सभी लोग बुकिंग कर सकते हैं। क्रिसमस ऑफर है, जल्दी ओवर भी होगा तो जल्दी जल्दी बुकिंग कर लीजिए। ओके, सो चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, अपने फैमिली का भी। हेलो पाइल टू, होप कि आप अपने इस ब्यूटीफुल लव कार्ड को सेलेक्ट करके आए हैं या फिर आप अपने नेम इनिशियल को सेलेक्ट किए हैं। सो देखते हैं कि 2024 में आपकी lovelife कैसी होने वाली है, कौन ऐसे पर्सन है जो कि आपके लाइफ में इंटर करेंगे, उनका नेचर कैसा होगा, स्वभाव कैसा होगा। तो सभी लोग सबसे पहले अलाइन हो जाइए लाइक एंड सब्सक्राइब करके, ताकि आपके लिए मैं एग्जैक्ट मैसेज 1000% एक्यूरेट मैसेज मैं ले सकूँ, ठीक है। So please God give me accurate message for my dear viewers. और personal reading के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे शो कर दिया है, ठीक है। सबसे पहला कार्ड है ब्रोकन हार्ट का है आपका, दिस वन। और personal reading पे आपका ग्रेट डिस्काउंट चल रहा है, तो आप किसी भी टॉपिक पे personal reading ले सकते हैं, क्रिसमस ऑफर है, ठीक है। एंड यहाँ पे है विक्ट्री, 4 कार्ड्स और लेंगे। Please God give me accurate message for my dear viewers. Wow, appreciation, बिल्कुल स्टोरी की तरह मैसेज आया है। एक एक चीज मैं एक्सप्लेन करूंगी और यस डेफिनेटली आपको कैसे लोगों से बच के रहना है उसके लिए भी मैं कार्ड्स यूज करके आपको बताऊंगी, ठीक है। एंड क्या है यहाँ पे आपके लिए, ओके देखिए सबसे पहले तो मुझे यहाँ पे ऐसा दिखाई दे रहा है, कुछ लोगों का करंट सिचुएशन ऐसा भी हो सकता है कि शायद आप प्यार में बहुत ज़्यादा धोखा खाए हैं। मतलब हो सकता है कि आपने अपने तरफ से बहुत ज़्यादा कोशिश की कि वो रिश्ता बच जाए, ठीक है। आपने बहुत ज़्यादा उस रिश्ते को प्रोटेक्ट करने की कोशिश की, उस पर्सन को मनाने की कोशिश की, उस पर्सन की हर बातें मानी, या फिर हो सकता है उस पर्सन को हर बातें मनवाने की भी कोशिश की, रिश्ते में बैलेंस लाने की कोशिश की, लेकिन फिर भी लास्ट में आपको क्या देखने को मिला, ब्रोकन हार्ट। मतलब कि ऐसा दिखाई दे रहा है कुछ लोगों का सिचुएशन ऐसा हो सकता है अभी फिलहाल में कि आपका दिल बहुत ज़्यादा टूटा है, लाइफ बैलेंस में नहीं है और आप एकदम दूर हो गए हो, अलग हो गए हो। मतलब सिचुएशन ऐसा दिखाई दे रहा है कि मन में आपकी बहुत सारी बातें हैं, बहुत सारे फीलिंग्स है, बहुत सारे क्वेश्चंस है और बहुत सारी बातें बोलनी भी है, लेकिन आप उस पर्सन से बात नहीं कर सकते, वैसा वाला सिचुएशन है। या फिर ऐसा हो सकता है कि लो कांटेक्ट हो गया है, मतलब बस फॉर्मल बातें हो रही हैं, तो स्थिति मुझे ऐसा लग रहा है कि आपकी अच्छी नहीं है। ये हो सकता है कुछ लोगों के लिए। दूसरा यहाँ पे यूनिवर्स ये भी बताना चाहते हैं कि जैसे आपका 2024 शुरू होगा, एकदम ऐसा नहीं होगा कि अचानक से ही आपके लाइफ में कोई आ गया और आपको प्यार करने लगे, ठीक है, उस पर्सन के साथ एकदम विक्ट्री हो जाए, जीत हो जाए, शादी हो जाए, वैसा कोई सिचुएशन नहीं दिखाई दे रहा। कैसे होगा एक एक चीज मैं आपको बताती हूँ। इतना आप जान लीजिए कि यस डेफिनेटली 2024 में आपकी पर्सनल हीलिंग होगी, हैप्पीनेस होगा, विक्ट्री होगी, शादी भी होगी, आपको आपके लव पार्टनर भी मिलेंगे, ठीक है, बिल्कुल एकदम आपके जैसे ही होंगे, सब कुछ होगा। लेकिन उसके पहले भी एक कोई सिचुएशन, एक कंडीशन क्रिएट आपके लाइफ में होने वाला है। वो क्या है मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले मुझे यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि कोई ऐसा इंसान आपके लाइफ में आएगा जो कि आपके साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड होगा, ठीक है। ये पर्सन कार्मिक भी हो सकता है और इस पर्सन को आपका हर एक बात समझ में आता होगा, दिल हाल समझ में आता होगा कि आप क्या सोच रहे हो, क्या बोल रहे हो। मतलब एक चीज़ मैं यहाँ पे देख रही हूँ कि इस पर्सन के साथ आपका एक टेलीपैथिक कनेक्शन रहेगा, ठीक है। हो सकता है कि नहीं भी बात करो लेकिन फिर भी ये पर्सन आपकी बहुत सारी बातें समझेगा। और हो सकता है कि ये इंसान आपकी दिल तोड़ने की कोशिश कर सकता है, एक बहुत अच्छा सा स्पेस बना लेगा आपके लाइफ में, ठीक है, अच्छा सा इमेज बना लेगा और हो सकता है कि धीरे धीरे वो आपको अपना असली रूप दिखाए, ठीक है। तो ऐसा कोई इंसान भी आपके लाइफ में शुरुआत में, जैसे 2024 आपका शुरू होगा उस वक्त ऐसा इंसान आपको मिल सकता है। तो किसी ऐसे इंसान से आपको बच के रहने की ज़रूरत है जो कि जैसे आपका 2024 शुरू हुआ उसके 40 डेज के अंदर ये आएंगे, और अगर नहीं आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, इग्नोर कीजिएगा इस बात को, लेकिन ये 40 डेज के अंदर आएंगे, ठीक है। जनवरी के मंथ में, फरवरी के मंथ में ये आ सकते हैं। और बहुत ज़्यादा किसी से एक्सपेक्टेशन या अटैचमेंट नहीं रखना है, नहीं तो आपका एक्सपेक्टेशन और आपका ही अटैचमेंट जो है आपको हर्ट कर जाएगा। हो सकता है कि आपको ये प्रपोज भी नहीं किए होंगे, आप भी नहीं किए होंगे, आपके ये क्रश रहेंगे, लेकिन आप दूर बैठे ही बहुत सारे प्लानिंग कर लोगे तो इससे क्या होगा कि आपका दिल टूट सकता है। तो कहीं ना कहीं आपको अपने फीलिंग पे भी कंट्रोल रखना होगा, अपने आप को समझाना होगा कि नहीं, जब तक मैं इसके बारे में नहीं जान लेती, मैं इसके बारे में नहीं जान लेता, कैसे मैं इसके साथ एकदम कनेक्ट हो जाऊं अचानक से, ठीक है, बिना कुछ जाने हुए। तो अगर ये करते हैं तो उसमें आपकी गलती होगी, जिसकी वजह से आपका थोड़ा सा तकलीफ हो सकता है, हार्ट लॉस हो सकता है, ठीक है, ब्रोकन हार्ट वाली एनर्जी है, तो ये चीज़ है। और दूसरा जो कि अभी हार्ट लॉस से गुजर रहे हैं, ठीक है, हार्ट एक से गुजर रहे हैं, बहुत ही जल्दी हीलिंग होते हुए दिखाई दे रही है। यहाँ पे आर्क एंजल कैम्यूल है, ये आपको बता रहे हैं कि बहुत ही जल्दी तुम्हारी लाइफ में शांति आ रही है, तुम्हारे सोलर प्लेक्सस चक्र हील हो रहे हैं और कहीं ना कहीं तुम अपने लाइफ में एक ट्रू लव को अट्रैक्ट कर रहे हो, मतलब कि तुम अपने लाइफ में अपने सोलमेट को अट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको बताया कि पहले आपका जर्नी जो शुरू होगा लव लाइफ का 2024 में थोड़ा सा तकलीफ भरा हो सकता है, ठीक है, थोड़ी सी लोनलीनेस फील हो सकती है, लेकिन यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि कोई ऐसा इंसान आपकी लाइफ में आएगा उसके बाद, ठीक है, वो इंसान के बाद जो कि बहुत रिच इंसान होगा, जिसका हेयर थोड़ा लॉन्ग हो सकता है, ब्लॉन्ड हेयर कलर हो सकता है, ब्राउन हेयर कलर हो सकता है, ग्रे हेयर कलर हो सकता है, लेकिन ये इंसान बहुत रॉयल टाइप, बहुत रॉयल लुक होगा इस पर्सन का, कपड़े भी बहुत अच्छे से पहनते होंगे, बहुत क्लासी, बहुत स्टाइलिश ये पर्सन होंगे एंड डेफिनेटली बहुत ज़्यादा रिच इंसान होंगे। सबसे पहला पॉइंट, कोई ऐसा आपके लव लाइफ में आने वाला है जो कि बहुत स्ट्रिक्ट, सेल्फ डिसिप्लिन, हर एक चीज़ इस पर्सन के अंदर होगा और एट द सेम टाइम ये पर्सन क्या होंगे, रिच भी होंगे और हो सकता है कि बहुत ज़्यादा स्माइल ना करते हो लेकिन बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव होंगे। मुझे एक फॉरेनर वाली वाइब भी इस पर्सन की दिखाई दे रही है कि हो सकता है कि ये पर्सन फॉरेनर भी हो सकते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा चांसेस नहीं है, मतलब 20 से 40% तक चांसेस है, लेकिन हाँ हो भी सकते हैं कुछ लोगों के लिए। तो ये होंगे कैसे वो मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। स्पेशली मुझे यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है कि ये पर्सन हो सकता है कि काफ़ी अच्छे फैमिली से बिलोंग करते होंगे, ऐसे फैमिली से बिलोंग करते होंगे जो कि बहुत रैशनल है। वहाँ पे भी लोग जो होंगे, मतलब इनके फैमिली में जो लोग होंगे उनके पास पावर अथॉरिटी होगा, बहुत मैनर में रहते होंगे, ये भी जो काम करते होंगे तो बहुत अंडरस्टैंडिंग एंड मैनर वे में करते होंगे, ठीक है। काफ़ी कूल पर्सन होंगे ये इंसान जो होंगे, बहुत कूल, बहुत ऑनेस्ट, और इनके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट होगा वो होगा इनकी इज्जत, ठीक है, इनकी फैमिली, रिस्पॉन्सिबिलिटी, ये सारी चीज़ें। तो डेफिनेटली सेल्फ डिसिप्लिन्ड होंगे, मिलिट्री के भी हो सकते हैं, नेवी के हो सकते हैं, आर्मी के हो सकते हैं, ये वाली एनर्जी है। और फादर फिगर तो डेफिनेटली होगा। तो इतना मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आपके lovelife में किसी ऐसे पर्सन की एंट्री हो रही है, ये इंसान आपको बहुत ज़्यादा हो सकता है जज भी कर सकते हैं, मतलब बुरे तरीके से नहीं करेंगे, वो जज करेंगे और आपको बताएंगे भी कि तुम्हारे अंदर क्या गलती है क्या नहीं है, वो आपको सुधारने को भी कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो ये पर्सन आपको इस ब्रोकन हार्ट से, इस तकलीफ से, दुख दर्द से निकालेंगे और वो आपको ये भी समझाएंगे कि लाइफ में जो है बहुत ज़्यादा लॉजिकल एंड प्रैक्टिकल होना चाहिए, इंसान को अपना दिमाग ज़्यादा यूज़ करना चाहिए, हेड ओवर हार्ट, मतलब दिमाग को कंट्रोल में रखना चाहिए तो दिल तो खुद ही कंट्रोल में हो जाएगा, ठीक है। तो वो इनका यही होगा कि दिमाग से ज़्यादा चलो, ये आपको बहुत कुछ डिफरेंट सिखाने को आ रहे हैं। तो इंटेंशन क्या है, ये पर्सन आपको खुद अपने जैसा या फिर ये आपके एक स्पिरिट गाइडर हो सकते हैं, ठीक है, जो कि आपके lovelife में आएंगे और आपको कहीं ना कहीं सिखाएंगे कि कैसे अपने दिमाग का प्रयोग करना चाहिए, यूज़ करना चाहिए lovelife के मामले में। क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, आते हैं और बेवकूफ़ बना के चले जाते हैं। तो ये इंसान सच में एक बहुत important role, crucial role play कर रहे हैं आपके लाइफ में, बहुत कुछ सिखा रहे हैं, ठीक है। जो इन्होंने सीखा, जो इनको संस्कार मिला, वो शायद आपको भी इस पर्सन से मिलेगा। आप कभी भी कुछ गलती कर रहे हैं उसमें भी ये पर्सन आपको हेल्प कर रहे हैं सुधरने में, ठीक है। दूसरा पॉइंट यहाँ पे ये है कि ये पर्सन आपको अप्रिशिएट बहुत करेंगे। अगर आप कोई गलती कर रहे हैं ना तो पहले वो आपके लिए तालियां बजाएंगे, वो बोलेंगे ठीक है तुमने जो भी इसमें मेहनत की वो बहुत अच्छा था, लेकिन तुम्हें और अच्छा करना चाहिए बहुत ज़्यादा। मतलब मुझे ऐसा लग रहा है कि इतना हो सकता है फैमिली में भी आपको किसी ने अप्रिशिएट नहीं किया जितना ये पर्सन आपको अप्रिशिएट करेंगे। ये पर्सन आपके बॉस और सीनियर भी हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ क्लियर है कि कोई ऐसा इंसान आपकी लाइफ में आ रहा है जो कि आपको बहुत ज़्यादा प्यार कर रहा है, समझ रहा है। एंड यहाँ पे ये भी कार्ड है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो पर्सन आपके लाइफ में आएंगे धीरे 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 पहले तो आपके प्रोफेशनल लाइफ में आपके बॉस हो सकते हैं, मिलेंगे, उसके बाद अचानक से आपके personal life में भी एंटर करेंगे, आपकी पर्सनल लाइफ की हीलिंग करेंगे, बहुत सारा हैप्पीनेस, खुशियाँ लेकर आ रहे हैं, कलरफुल हो रहा है इस पर्सन के साथ आपका लाइफ, ठीक है। जैसे कि फ्लावर्स है, गार्डन है, उसके बाद यहाँ पे वाटरफॉल देख पा रही हूँ मैं, ठीक है। तो ये सारे इस तरीके से ना, जैसे नेचर में आप जाते हैं तो कितना सुकून महसूस होता है, एग्जैक्टली इस पर्सन को भी आपके साथ वैसे ही सुकून महसूस होगा और आपको भी इस पर्सन के साथ वैसे ही महसूस होगा। शुरुआत में तो ये पर्सन आपको एक प्रिंसेस की तरह ट्रीट नहीं करेंगे, लेकिन हाँ ऐसा हो सकता है कि शुरुआत में एक बच्चे की तरह या स्टूडेंट की तरह ये पर्सन आपको ट्रीट करेंगे, क्योंकि ये पर्सन आपके स्पिरिट गाइडर होंगे, ठीक है। और जब आप मतलब इनके अकॉर्डिंग आप जो है ठीक होने लगोगे, स्ट्रांग होने लगोगे, तो ये पर्सन डेफिनेटली एक टाइम ऐसा भी आएगा कि आपको एक क्वीन की तरह, ठीक है, क्वीन की तरह और प्रिंसेस की तरह ट्रीट करेंगे ज़रूर। तो ये ऐसे हैं जो कि पहले आपको पसंद करेंगे, आपके अंदर कमी नहीं दिखेंगे, ठीक है। इनका ये होगा कि आपके अंदर जो कमी है उस कमी को ये पर्सन इम्प्रूव करेंगे। कुछ लोग क्या होते हैं, देखते हैं कि परफेक्ट है तो ही आएंगे रिलेशनशिप में, लेकिन इनका ऐसा नहीं है। इनका ऐसा है कि मुझे अगर कोई पसंद आएगा या आएगी तो पहले मैं उसे अपने लाइफ में लेकर आऊंगा, जो भी कमी मैं उसको सुधार दूंगा, मैं इम्प्रूव कर दूंगा या मैं इम्प्रूव कर दूंगी। तो ऐसा है इनका सोच, सोच सोच इनका बहुत डिफरेंट है, बहुत अलग है। देखिए आप खुद ही, ठीक है। ये पर्सन आपको जज तब करेंगे जब आप दोनों रिलेशनशिप में आ जाएंगे और आपको इम्प्रूव करेंगे ये पर्सन, ठीक है। तो बहुत अलग सोच है इस पर्सन की। और देखते हैं क्या इन्फॉर्मेशन है। Please God give me accurate message. Alright, तो देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि ये जो पर्सन है आपके साथ जो है शादी करने का भी सपना देख सकते हैं। कोई ऐसा इंसान आपके लाइफ में ज़रूर आएगा जो कि आपको सुधारेगा भी, ठीक है। इस पर्सन का zodiac sign Aquarius, Gemini, Libra होगा। बहुत ही ज़्यादा डीप थिंकर होंगे, बहुत ही ज़्यादा गहरा जाकर चीज़ें सोचना इनको अच्छा लगता होगा, तभी ये कोई स्टेप लेते होंगे। बहुत रैशनल एंड लॉजिकल इस पर्सन की पर्सनैलिटी या नेचर दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये जो पर्सन है ये बहुत ज़्यादा फेयर माइंडेड इंसान होंगे और ये जो पर्सन है डेफिनेटली कोई मजाक नहीं करेंगे आपके साथ। ये पर्सन आपसे शादी करने का सोचेंगे और कहीं ना कहीं ये बहुत सीरियस होंगे और जो भी इस रिश्ते में रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होंगी वो उठाएंगे भी, ठीक है। एंड मुझे तो ऐसा लग रहा है कि शायद ये पर्सन आपके लाइफ में जब भी आएंगे तो बहुत सारे पैसे, धन दौलत भी आएंगे, गुस्साल हो सकते हैं ये पर्सन, ठीक है। लेकिन ये पर्सन आपको प्रोटेक्ट भी करेंगे, प्यार भी करेंगे, ऑनेस्ट बहुत रहेंगे आपको लेकर, ठीक है। और देखिए यहाँ पे आर्कएंजल माइकल का कार्ड है, तो यस ये डेफिनेटली आपको लेकर बहुत कुछ सोचेंगे, ठीक है। देखिए कितने ब्यूटीफुल, कितने हैंडसम, कितने अच्छे ये पर्सन दिख रहे हैं, है ना, ये चीज़ है। वैसे ये आपका हो गया कि कोई ऐसा इंसान आएगा आपके लाइफ में जो कि बहुत फाइनेंशियली फ्री होगा, डीप थिंकर होगा, ये सारी बातें मैंने आपको बता दी। लेकिन हम और भी चीज़ें देखेंगे कि आपके लाइफ में कैसे इंसान आ सकते हैं जिससे आपको बच के रहने की ज़रूरत है, वो भी देखते हैं, ठीक है। Please God give me accurate message. This one, Five of Wands, Knight of Cups, Eight of wands, nine of wands, ठीक है। एंड यहाँ पे एक और कार्ड देख लेते हैं, थ्री ऑफ सोर्ड्स। ओके, सो पहले भी मैंने आपको बताया है, देखिए ब्रोकन हार्ट एंड यहाँ पे थ्री ऑफ सोर्ड्स, बिल्कुल एक जैसा ही मैसेज है, ठीक है। थ्री ऑफ सोर्ड्स और ब्रोकन हार्ट, ये क्या बता रहा है आपको कि आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकल होने की ज़रूरत रहेगी 2024 में। कोई भी अगर आपको प्रपोज कर रहा है तो ऐसा नहीं कि आपको तुरंत मान जाना है, पहले उस पर्सन को देखना है, सोचना है, समझना है, उसके बाद ही आपको कोई स्टेप लेना है। क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर वो तकलीफ देगा तो बहुत बड़ा तकलीफ हो सकता है, इसलिए आपको अवेयर रहने की ज़रूरत है। थ्री ऑफ सोर्ड्स यहाँ पे क्यों आया है मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ आपको। देखिए ये थ्री ऑफ सोर्ड्स जो होता है ये आपको बताता है, शायद हो सकता है अभी आपके लाइफ में चल रहा है तो ये ओवर हो जाएगा। अगर अभी आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा हार्ट ब्रेक है, बिट्रेयल है, लोनलीनेस है, ऐसा लगता है कि जिससे मैंने प्यार किया, जिसको मैंने समझा, उसने मेरे, मेरे को जो है पूरी तरह लाइफ से, अपने लाइफ से रिमूव कर दिया है, ठीक है, उसकी कमी बहुत महसूस होती है, ठीक है, डिप्रेशन जैसा फील होता है, सेपरेशन है, सैडनेस है, हार्ट एक है, अगर ऐसा है अभी आपके लाइफ में तो ये रिमूव हो जाएगा। और अगर नहीं है तो इन फ्यूचर आपको इस चीज़ से बचना है, जैसे अनहैप्पीनेस हो गया, थोड़ा सा इल हेल्थ भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि हो सकता है कि इसकी वजह से थोड़ा सा हेल्थ पे भी अफेक्ट पड़े, कोई ऐसा इंसान आपके लाइफ में आ सकता है, हो सकता है LOVELIFE में हो, या फिर हो सकता है कोई ऐसा इंसान हो जो कि प्रोफेशनल लाइफ में हो, जो कि इतना ट्रॉमा क्रिएट करेगा, वर्क प्लेस पे हो सकता है, फ्रेंड्स में हो सकते हैं, कॉलेज में हो सकते हैं, जिसकी वजह से इतना ज़्यादा आपका कॉन्फ्लिक्ट होगा, ट्रॉमा क्रिएट करेगा, ठीक है, सभी को आपके अगेंस्ट कर दे। तो ऐसे इंसान से आपको सिर्फ बचना है और कुछ नहीं करना। बच जाओगे, बात नहीं करोगे, सब कुछ नॉर्मल रहेगा, ठीक है। तो बस यही है कि मिसअंडरस्टैंडिंग है, रोना धोना है, टीयर्स हैं, आपके आंसू हैं, सब खत्म होंगे और आप अपने लाइफ को एंजॉय करेंगे। अगर इंसान कोई भी प्रॉब्लम आने से पहले कोई बहुत बड़ा अवेयरनेस आता है, ठीक है, जो भगवान देते हैं, इंट्यूशन भी आता है, जब आप किसी से बातें करते हैं तो फील होता होगा ना कि ये इंसान कैसे है, मुझे करना चाहिए बात या नहीं करना चाहिए। उस वक्त अगर आपने अपने इंट्यूशन को सुन लिया तो फिर आप जीत गए। अगर आप किसी से बात कर रहे हैं और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत अच्छे हैं तो आप कर सकते हैं, ठीक है, धीरे धीरे और कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कहीं ना कहीं खोट नजर आ रहा है उस इंसान में, नहीं अच्छे लग रहे हैं, तो आपको दूर रहना है। वही उस समय अपने इंट्यूशन को यूज़ कर लिया, आगे कोई प्रॉब्लम होगा ही नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ है। उसके बाद यहाँ पे नाइन ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। तो नाइन ऑफ वॉन्ड्स यहाँ पे आपको ये बता रहा है कि कोई ऐसा चिड़चिड़ा इंसान भी आपके लाइफ में आ सकता है, कोई गुस्सैल इंसान, कोई झगड़ा करने वाला, कोई एनर्जी ड्रेन करने वाला, ये फैमिली में भी हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ है जिससे आपको थोड़ा सा बच के रहने की ज़रूरत है, या फिर आपकी खुद की भी एनर्जी ऐसी हो सकती है, थोड़ा बहुत फेलियर की वजह से परेशान हो सकते हैं, सेटबैक्स की वजह से। तो ये सारी चीज़ों से आपको थोड़ा सा अवेयर रहना है, ठीक है। तो इतना ध्यान में रखिएगा कि कोई ऐसा इंसान है जो कि आपकी एनर्जी को ड्रेन कर सकता है, ठीक है, ख़त्म करने की कोशिश कर सकता है एनर्जी को, जिसकी वजह से आप लो फील करेंगे। लेकिन ये जो भी होगा ना वो एट डेज़ के अंदर, वन वीक के अंदर चले भी जाएंगे। ऐसा नहीं है कि ये इंसान या फिर ऐसा कोई सिचुएशन है जो कि आपके लाइफ में बना हुआ रहेगा, ठीक है।
2024 जो है आपको बहुत सारा ऐसा मौका भी दे रहा है कि जिसमें आप बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज़ का फ़ायदा भी उठाएंगे, अच्छा काम भी करेंगे, ठीक है। लेकिन रिस्क नहीं लेना है, lovelife में रिस्क आपको नहीं लेना है। फाइव ऑफ वॉन्ड्स यहाँ पे आपको ये बता रहा है कि कोई ऐसा इंसान भी आ सकता है जो कि बहुत ज़्यादा झगड़ा को ये दिखाता है, ठीक है। तो lovelife में भी हो सकता है, या फिर हो सकता है फैमिली में भी कोई ऐसा आ जाए जो कि आपकी फैमिली से झगड़ा करे, तो ये भी चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो जितना हो सके आपको झगड़ा वगैरह को अवॉइड करना है, क्योंकि ये फाइव ऑफ वॉन्ड्स झगड़े को ही दिखाता है, ठीक है। कॉन्फ्लिक्ट को या फिर कंपटीशन को भी दिखाता है कि ऐसा हो सकता है जहाँ पे आप वर्क प्लेस पे रहोगे, कोल्ड वॉर चल सकता है, बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट चल सकता है, ठीक है। कंपटीशन आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, चैलेंजेस बहुत सारे बढ़ जाएंगे जहाँ पे भी आप वर्क करेंगे, ठीक है। और हो सकता है कि कोई जानबूझ के आपको और भी बहुत सारे task, hard work, multiple task दे सकता है, ठीक है। जेलसी भी फील करने वाला कोई इंसान आपके लाइफ में आ सकता है, और ज़रूरी नहीं है कि सेम ही जेंडर का हो, ये इंसान ओपोजिट जेंडर का भी हो सकता है जो आपसे जेलसी फील करेगा, ठीक है, और ट्रैप्ड फील करा सकता है, ठीक है। हो सकता है कि वो बहुत अच्छा बनने की कोशिश करे, धोखेबाज हो सकता है, आपको किसी चीज़ में फंसा दे, ठीक है। तो ये चीज़ है क्योंकि उसको पता रहेगा कि आप बहुत स्किलफुल है, बहुत टैलेंटेड हैं, आप अपने लाइफ में बहुत ज़्यादा आगे बढ़ सकते हैं, तो वो आपको कैसे पीछे हटाएगा, ऑफकोर्स आपको किसी चीज़ में ट्रैप्ड करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ है। और साथ साथ मुझे यहाँ पे ऐसा भी लग रहा है कि 2024 में आपका फ्रेंडली कंपटीशन भी चल सकता है, जैसे अच्छा आपका फ्रेंडशिप भी चल रहा है और साथ साथ उसी इंसान के साथ कंपटीशन भी चल रहा है, ठीक है। या फिर घर में रिलेटिव के साथ, कज़न ब्रदर, कज़न सिस्टर, उनके साथ भी आपका कंपटीशन वगैरह चल सकता है। तो ये बात मैं आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि इन सारी चीज़ों को तो एक साइड रखना है, लेकिन उसके साथ साथ आपको अपने लाइफ में अवेयर भी रहना है और कहीं ना कहीं अपने लाइफ को एंजॉय भी करते रहना है, ये भी आपको यूनिवर्स कहना चाहते हैं, ठीक है। और इन्फॉर्मेशन देखते हैं आपके लिए टी लीफ के through. Please God give me accurate message. Okay, alright. देखिए मुझे ऐसा लग रहा है कि शायद कोई पास्ट के पर्सन भी आपके लाइफ में एंटर करने की कोशिश कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि किसी से आप कम्युनिकेशन करना चाहते हैं, बातें करना चाहते हैं, ठीक है, तो हो सकता है कि वो आपसे कम्युनिकेट कर सकते हैं, ठीक है। करियर में भी बहुत सारे लोग आपको मिल सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं। और देखते हैं दो तीन कार्ड। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई ऐसा इंसान भी आपके लाइफ में होगा जो कि आपको ऑब्स्टिकल्स से ओवरकम करने में मदद करेगा। कुछ लोगों के साथ आप जर्नी करोगे, ट्रिप पे जाओगे, मस्ती करोगे, तो देखिए लाइफ जो है अच्छे लोगों से भी आप मुलाकात करेंगे इस 2024 में, और कुछ ऐसे लोग भी होंगे जो आपसे बहुत ज़्यादा कंपटीशन करेंगे, ठीक है। थोड़ा और क्लैरिफाई करते हैं lovelife के लिए कैसे इंसान होंगे। Please God give me accurate message.
पहला, तो सबसे पहली बात मैंने आपको बताया कि कोई रिच पर्सन आएंगे, आपके स्पिरिट गाइडर होंगे, उनके बारे में बात हो रही है। और वो इंसान जो है आपके लाइफ में पहले इंसान बन के आएंगे, ठीक है, जो कि आपके फीलिंग को बहुत अच्छे से समझेंगे, हार्ट टू हार्ट कनेक्शन होगा और आपके बात को बहुत अच्छे से समझने के साथ साथ आपके फीलिंग को एक्सप्रेस करेंगे। जैसे आपने कुछ बताया, ठीक है, तो वो एक्सप्लेन करेंगे कि तुम यही बताना चाह रही थी ना, यही बताना चाह रहे थे ना, तो आप सोचोगे कि एक बार में देख, देखो इस इंसान ने मेरी सारी फीलिंग को समझ लिया है। तो इस तरीके से ये पर्सन होंगे। वैसे तो ये पर्सन ज़्यादा बोलते नहीं होंगे और ना ही ज़्यादा एक्सप्रेस करते होंगे अपनी बातों को, तो आप भी इनके लिए पहले इंसान होंगे जिसके साथ ये अपनी सारी बातें करेंगे, माइंड टू माइंड भी एंड हार्ट टू हार्ट भी, ठीक है। जैसे कि कभी प्रोफेशनल लाइफ की बातें कर रहे हैं तो वो भी बात करेंगे और lovelife की बात तो डेफिनेटली करेंगे। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई ऐसा न्यू पर्सन आपके लाइफ में आएगा जिसके साथ आपका टेलीपैथिक कनेक्शन बहुत स्ट्रांग होगा एंड उस पर्सन के साथ आप जो भी इमेजिन करेंगे, विजुअलाइज करेंगे, वो जल्दी जल्दी पूरा होता चला जाएगा, ठीक है। ये चीज़ है। और देखते हैं दिस वन। तो यहाँ पे सबसे पहली बात यहाँ पे ये चीज़ है कि टीयर फ्लो ईजिली। पहली बात ये है कि आप बहुत ज़्यादा रोते हैं, बहुत परेशान रहते हैं, तो 2024 में आपका lovelife बहुत ज़्यादा लेट गो टाइप होगा। जो भी प्रॉब्लम आएगी उसको आप लेट गो करेंगे। तो कमेंट में सभी लोग लिख सकते हैं I am able to let go, ठीक है। और 2024 में आप बहुत कंफर्टेबल फील करेंगे, बहुत पीसफुल रहेगा आपका lovelife. और टॉक्सिसिटी जो भी है, बहुत ज़्यादा टॉक्सिसिटी है, मतलब आपके माइंड को, दिमाग को, सोल को सभी लोगों ने मिलके एकदम कचरा भर दिया है, ठीक है। इतना सारा कार्मिक और इमोशनल बैगेज आपने देखा है जिसके वजह से, ठीक है। तो जो भी आपके लाइफ में ये जो टेंशन है, लॉस है, वो भी सारा चीज़ खत्म हो रहा है, टॉक्सिन है वो रिलीज आप कर रहे हैं अपने बॉडी, बॉडी से, माइंड से, सोल से, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं I am releasing the toxin from my body, mind and emotional being, ठीक है। ये लिख सकते हैं स्पिरिट वगैरह कुछ, अ, स्पिरिट से, माइंड से, बॉडी से, सोल से मैं जितने भी टॉक्सिसिटी भर चुकी है उन सारी चीज़ों को मैं रिमूव कर रहा हूँ, रिमूव कर रही हूँ, ठीक है। और जो भी मेरे लाइफ में आने वाला है उसके लिए भी मैं इंतज़ार कर रही हूँ, मैं वेट कर रहा हूँ। और क्या है देख लेते हैं, दिस वन, ऑलराइट। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि इस पर्सन के साथ आप वीकेंड पे जो न्यू पर्सन होंगे उनके साथ आप हमेशा घूमते फिरते रहोगे और उनके साथ अच्छा, मुझे ऐसा लग रहा है कि फिजिकल बॉडी भी आपकी बहुत अच्छी हो रही है। उनके साथ हो सकता है आप जिम वगैरह जाओ, मेंटेन करो खुद को, ठीक है। इतने कंफर्टेबल रहोगे कि उनके साथ शॉपिंग वगैरह पे भी आप जाया करोगे, एक दूसरे को नरिश करोगे, पैम्पर करोगे, वो वाली एनर्जी दिखाई दे रही है। साथ में खाना पीना, डिनर हो गया, वो कभी आपके लिए डिनर प्रिपेयर करके, अ, आपको बुला रहे हैं, इन्वाइट कर रहे हैं, वैसी वाली एनर्जी मुझे यहाँ पे दिखाई दे रही है, ठीक है। देखते हैं कि ये जो पर्सन है इनका नेम इनिशियल क्या है। Please God give me accurate message. K E V पी भी हो सकता है। Please God give me accurate message for my dear viewers. G, current person से भी मैच कर सकते हैं आप। D, O, please God give me accurate message. Name initial क्या है? सी, एक्स, दो लास्ट और देखेंगे, I and last one is please God give me accurate message T. ठीक है, सो देखिए personal reading पे आपका ग्रेट डिस्काउंट चल रहा है, तो आपको लेट नहीं करना चाहिए, जल्दी जल्दी बुकिंग कर लेना चाहिए क्योंकि क्रिसमस का डिस्काउंट है और ये लास्ट है इस ईयर का, तो ग्रेटेस्ट डिस्काउंट तो मिलेगा, वो भी डिटेल रीडिंग के साथ। ठीक है, तो किसी भी टॉपिक पे आप लोग personal reading ले सकते हैं। देखते हैं कौन से स्टेट के हैं ये पर्सन। आप लोग पॉजिटिव रहिए। Please God give me accurate message. सबसे पहले तो है यहाँ पे आपका तमिलनाडु, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश। और देखते हैं please God give me accurate message. जो भी मेरे व्यूअर्स देख रहे हैं उनके जो lovelife में आएंगे पर्सन 2024 में, वो कौन से स्टेट के होंगे? दिल्ली, मेघालय, त्रिपुरा, जम्मू एंड कश्मीर, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, हरियाणा, गोवा, बिहार, चंडीगढ़, दो तीन लास्ट देख लेते हैं, झारखंड है and last one is Kerala. ठीक है, स्टेट्स अब मैं आपको बताऊंगी कि आपके जो पर्सन है वो कौन से कंट्री के हो सकते हैं। ठीक है, बिल्कुल पॉजिटिव रहना आप सभी लोगों को। सबसे पहले है तुवालू, कौन से कंट्री के होंगे? Pakistan, हो सकता है आप खुद भी Pakistan के हैं। ठीक है, तो ये चीज़ है, क्लेम कर सकते हैं अपने कंट्रीज लिख के। USA, Cambodia, Iceland, Estonia, Monaco, Russia, तुर्की। और देख लेते हैं। Please God give me accurate message, कहाँ से होंगे इनके पर्सन? तुर्कमेनिस्तान, लिथुआनिया एंड एक यहाँ पे देखते हैं और है आपका ऑस्ट्रिया। ठीक है, तो ये सारे कंट्रीज हैं यहाँ से। अब मैं आपको जो बचे हुए हैं उसमें से भी बताऊंगी। Please God give me accurate message. सबसे पहले है यहाँ पे आपका अल्बेनिया, और देखते हैं श्रीलंका के भी हो सकते हैं ये पर्सन, ठीक है। एंड यहाँ पे आपका है Saudi Arabia. So please God give me accurate message, कहाँ से होंगे, कौन से कंट्री के होंगे इनके पर्सन। यूके, यूनाइटेड किंगडम के भी हो सकते हैं, ठीक है। और देखते हैं माल्टा, ऑस्ट्रेलिया, लास्ट वन है आपका इटली, ओके नो हंगरी, ये हंगरी के भी ये पर्सन हो सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे कंट्रीज हैं जहाँ से आपके पर्सन होंगे। और अब मैं आपको बताऊंगी कि ये जो पर्सन है जो आपके lovelife में आएंगे, ये पर्सन लुक्स वाइज कैसे होंगे। लुक्स देखते हैं। Flat nose, down turn eyes, tall, dark eyes हो सकता है इस पर्सन का, pale colour, defensive, protective, straight forward, hooked nose हो सकता है इस पर्सन का, एंड काफ़ी काइंड पर्सन हो सकते हैं। ये इंसान बहुत ज़्यादा रिलीजियस भी होंगे, ठीक है। एंड राउंड आईज हो सकता है इस पर्सन का। ओके, सो ये अच्छी बात है कि आपके जो पर्सन है वो हेल्पफुल होंगे, ये तो मैंने पहले ही बताया, ठीक है। स्पिरिट गाइडर होंगे, आपके लिए हेल्पफुल ज़रूर होंगे। Thin lips, strict and self disciplined हो सकते हैं ये पर्सन। देन इस पर्सन का आईज बहुत बिग होगा, बिग आईज। ये सारे मैं आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि आप इस पर्सन को पहचान सके, ठीक है। राउंड आईज हो सकता है इस पर्सन का, matte, matted hair, round face और लिप्स जो है pouty lips and pointy chin हो सकता है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ठीक है। और देखते हैं आईफुल, देखते रह जाओगे वो वाली एनर्जी है इस पर्सन की। जेंटल होंगे आपके पर्सन एंड देन फिर से टॉल, मतलब डेफिनेटली ये पर्सन लंबे होंगे। उसके बाद बहुत क्यूट भी हो सकते हैं ये पर्सन, ठीक है। ओके, कुछ लास्ट देख लेते हैं, जैसे कि ये पर्सन जो है बहुत केयरिंग होंगे, काफ़ी ज़्यादा स्वीट हो सकते हैं ये पर्सन, बहुत फेमस हो सकते हैं, हेयर बहुत शाइनी होगा, बहुत केयर करते होंगे हो सकता खुद का, ठीक है। पिंक लिप्स हो सकता है, लॉन्ग फेस हो सकता है और हाई चिक बोन्स हो सकता है। मे बी इस पर्सन का हेयर कर्ली भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए, ठीक है। गोरे फेयर रोजी हो सकते हैं, ठीक है। और मे बी ये पर्सन स्पोर्ट्स के भी हो सकते हैं, मतलब इनकी इच्छा होगी स्पोर्ट्स में जाने का, तो हो सकता है हॉबीज़ वगैरह इनकी हो सकती है, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, जैसे कि ये पर्सन का प्रोफेशन क्या होगा। Beautician, bank clerk, software engineer, electric inspector, mental health counsellor, air force officer, civil servant, game maker, radiologist, dentist, brand ambassador, community outreach manager, information technology, web developer, process engineer, solution architect, network administrator, ठीक है। डॉक्टर भी हो सकते हैं, surgeon, psychiatrist, model, pilot, dermatologist, neurologist और पैथोलॉजिस्ट भी होने के चांसेस हैं। देन है यहाँ पे आपका physician assistant, last one healer, ठीक है। ऑलराइट, अब मैं आपको बताऊंगी कि आपके जो पर्सन है इन कभी भी मे बी आप जो है रिलेशनशिप में आते हैं, ठीक है, तो रिलेशनशिप के लिए कुछ लव टिप्स होना चाहिए जो कि आप उसको फॉलो कर सके, ठीक है, तो वो मैं आपको बताती हूँ। देखिए, ऐसा हो सकता है कि आप बहुत बार रिलेशनशिप में आते हैं लेकिन आपका रिलेशनशिप टूट जाता है, शादी नहीं होती है। क्यों? क्योंकि आपका जो मून के साथ कनेक्शन है वो बहुत ज़्यादा वीक है। तो आपको अपना मून के साथ कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करना चाहिए, उसके लिए आपको मेडिटेशन करना चाहिए अंडर द मून लाइट, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे है आपके लिए लव टिप्स, वो है आपका ओके, कभी भी अगर आप किसी से प्यार करने जा रहे हैं, किसी के साथ रिलेशनशिप में जा रहे हैं, तो उसके पहले embrace self love and self care, मतलब सबसे पहले खुद की आपको केयर करनी होगी, सेल्फ लव करना होगा, ठीक है। और before attracting true love, true love को अट्रैक्ट करने से पहले किसी से भी आपको कहीं ना कहीं कल्टीवेट करना चाहिए सेल्फ लव, मतलब अपने ऊपर पहले ध्यान देना होगा। देन आप देखोगे कि हजारों लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। तो इस बात को जरा ध्यान में रखिएगा, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट लव टिप्स है। क्या कि किसी के साथ भी रिलेशनशिप में आना है, पहले आप अपने आप को थोड़ा सा इंप्रूव कर लीजिए, ऐसा यूनिवर्स आपको बताना चाह रहे हैं। उसके बाद है be honest with each other no matter what, you can communicate openly और डायरेक्टली। ऐसा हो सकता है कि आपके जो पर्सन होंगे, ये पर्सन आपके साथ डेफिनेटली वो बहुत ओपन होंगे और डायरेक्ट कम्युनिकेशन रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ कहा जा रहा है कि आपको भी ऑनेस्ट रहना है और जो भी आपकी दिक्कत है, परेशानियां हैं, कभी वो पूछते हैं, आपको हील करने की कोशिश करते हैं, तो आप बताना ज़रूर, नहीं तो फिर अगर नहीं बताओगे और वो नहीं कर पाए तो फिर आप गुस्सा दिखाओगे, ऐसा हो सकता है, इसलिए मैंने आपको बता दिया। उसके बाद है दिस वन, ओके, सो यहाँ पे है let your partner influence you. हमेशा कोशिश कीजिएगा कि आपके जो पर्सन है अगर वो आपको इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, ठीक है, अच्छा कुछ सिखा रहे हैं, तो उनको सिखाने दीजिएगा। हो सकता है कि वो आपको पहले से ही पता है, लेकिन फिर भी इससे क्या होगा कि आपका और आप दोनों के बीच में जो बाउंडिंग है वो स्ट्रांग होगी। उसके साथ साथ एक दूसरे की इंजरीज को, जो भी प्रॉब्लम आए हैं पास्ट में या अभी भी दुखी है, तो लेट गो करने में आप एक दूसरे को हेल्प कीजिएगा, रिपेयर कीजिएगा, try to repair of injuries, ठीक है। और कभी भी उस पर्सन को आप अप्रिशिएट कीजिएगा, ठीक है, तो उनको बहुत अच्छा लगेगा। तो ये सारे आपके लिए लव टिप्स हैं। अब देखते हैं कि आपके जो पर्सन है वो आपको क्या सॉन्ग डेडिकेट करना चाहते हैं।
ओके, बीते लम्हे के के का सॉन्ग है। All of me John Legend, Ishq Ali Sethi. Then है यहाँ पे I will never love again. एक बार जब आप इस पर्सन से मिलोगे तो वो कहना चाहेंगे कि अब मुझे किसी और से प्यार नहीं हो सकता। ये गाना बहुत ब्यूटीफुल है, आप सुन के देखिएगा, एकदम परफेक्ट है। यू से लॉरेन का सॉन्ग है एंड एक लास्ट है आपका कुछ इस तरह आतिफ असलम। तो ये सारे सॉन्ग्स आपके पर्सन आपको डेडिकेट करना चाहते हैं, ठीक है। सो होप आपको क्लैरिटी मिली होगी, समझ में आया होगा। चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिए, फैमिली मेंबर बन जाइए और personal reading के लिए कांटेक्ट कर सकते हैं मेरे Gmail और इंस्टा आईडी के थ्रू, जो कि मैंने आपको स्क्रीन पे भी शो कर दिया है। एंड उसके साथ साथ जो है, अ, Gmail और इंस्टा आईडी का जेन्युइन लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसे अगर आप उसको क्लिक करेंगे तो आप जेन्युइन इंस्टा आईडी पे पहुंच जाएंगे। ओके, और क्रिसमस ऑफर आपका चल रहा है तो किसी भी टॉपिक पे अगर आप personal reading लेंगे तो आपको डिस्काउंट ज़रूर मिलेगा। ओके, सो चलते हैं, बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और अपने पूरे फैमिली का भी।